Friends, welcome to my YouTube channel Shz classes. Today we will discuss the methods of preparation of haloarenes. In the previous video we have discussed the method of preparation of haloalkanes. ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे कि जो haloarenes हैं उनको हम कैसे बना सकते हैं। तो इसका सबसे फर्स्ट मेथड होता है, जो haloarenes का जो फर्स्ट मेथड है वो क्या होता है, डायरेक्ट क्लोरिनेशन। ठीक है, कि हमें कोई भी बेंजीन लेंगे उस पर हमें डायरेक्ट क्लोरिनेशन करना है। क्लोरिनेशन, क्लोरिनेशन का मतलब क्या है कि हम सी एल टू लेंगे। इसकी एक कंडीशन होती है, क्या होती है कि इसमें हमने क्या लेना होता है, या तो क्लोरिनेशन ले लें या तो ब्रोमिनेशन ले लें। ठीक है, तो इसकी एक फर्स्ट कंडीशन क्या होती है कि जो ये रिएक्शन होगी लो टेम्परेचर पे होगी। जो इसकी सेकंड कंडीशन वो क्या होगी, कोई इसमें हमने कोई ना कोई लुईस एसिड यूज करना है। ठीक है, तो फर्स्ट कंडीशन की क्लोरिनेशन हो सकता है, ब्रोमिनेशन हो सकता है। फर्स्ट कंडीशन है कि लो टेम्परेचर लेंगे, सेकंड कंडीशन है कि लुईस एसिड लेंगे हम। ठीक है, तो सिंपल हमें क्या लेना है कि कोई भी अपनी जो बेंजीन है वो हमने वो ले ली। उसके बाद हमें लेना, मान लिया हमने क्लोरीन ले लिया, उसके बाद हमने कोई भी Lewis acid A L C L three ले सकते हैं या F E C L three भी ले सकते हैं, ये ले ली। तो इसमें क्या होगा, इसमें क्लोरिनेशन हो जाएगा। कैसे कि यहाँ से एक एच अटके यहाँ पे सी एल लग गया, ये एक सी एल था ये यहाँ से वो एच के साथ कंबाइन होके एच सी एल मिल गया। ठीक है, लेकिन इसके बाद भी हम इसका क्लोरिनेशन करना चाहें तो जो हेलोजन्स होते हैं वो जो जी ओ सी होती है ना प्लस वन क्लास में, उसमें हम क्या देखते हैं कि जो भी हेलोजन्स होते हैं वो ओ पी डायरेक्टिंग होते हैं। तो जो नेक्स्ट हेलोजी halogination होगा वो कैसे कैसे पोजीशन पे होगा, यहाँ पे सी एल है, यहाँ पे सी एल हो जाएगा, ऐसे ही यहाँ पे सी एल लगाएँगे तो ये तो अपनी ऑर्थो पोजीशन है, यहाँ पे पैरा पोजीशन पे भी सी एल लग जाएगा, तो ये भी बोल सकते हैं हम। ठीक है, तो ये तो सिंपल जो अपनी बात हो गई क्या कि कोई भी हम क्या लेंगे, सिंपल हम कोई भी बेंजीन लेंगे, उसमें क्लोरिनेशन या ब्रोमिनेशन होगा, किसकी प्रेजेंस में, किसी भी लुईस एसिड की प्रेजेंस में। तो यहाँ पे एक एच हट के यहाँ पे क्लोरीन लग जाएगा। ये हमने जब नेक्स्ट में देखेंगे तो सिंपल ऑर्थो या पैरा पोजीशन पे क्या हो जाएगा, क्लोरीन लग जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक देखते हैं सिंपल कि जो भी क्लोरो एरेन्स है या ब्रोमो एरेन्स है वो कैसे बना सकते हैं हम, डायरेक्ट क्लोरिनेशन से या ब्रोमिनेशन से। ठीक है, उसके बाद क्या होगा कि जो भी ये रिएक्शन होगी वो लो टेम्परेचर पे होगी। जो भी इसमें नेक्स्ट जो पॉइंट है वो क्या होगा कि इसमें लुईस एसिड यूज होगा कैटालिस्ट के जैसे। ठीक है, तो अब हमें इसका मैकेनिज्म देखना कि ये होती कैसे है। ठीक है, अगर हमने मान लिया यहाँ पे यहाँ तक है, हुआ है अपना, उसके बाद हम एक्सेस हेलोजन लेंगे तो क्या ऐसा होगा कि जो एटम्स होंगे ना वो ऑर्थो पैरा पोजीशन पे होते हैं। ऑर्थो पोजीशन कौन सी होती है, नेक्स्ट, बिल्कुल नेक्स्ट वाली, जहाँ पे भी अपना कोई भी ग्रुप लगा हुआ उससे नेक्स्ट वाली, ये वाली मेटा, ये वाली पैरा। ठीक है, तो जो हेलोजन्स होते हैं वो ओपी डायरेक्टिंग होते हैं। तो यहाँ से हमने इतना देख लिया कि जो हेलोजन्स होते हैं वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होते हैं, इतना तो अपना हो गया। ठीक है, उसके बाद हम क्या देखते हैं इसका मैकेनिज्म की जो ये होता है ये कैसे होता है।
तो इसमें क्या होगा कि हमने मान लिया A L C L three Lewis acid दिया है तो सी एल टू है जो पहले इसके साथ कंबाइन होगा, कैसे ये सी एल है, ये सी एल है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये सी एल को लुईस एसिड करते हैं एक्सेप्ट, तो ये सी एल को एक्सेप्ट कर लेगा, तो यहाँ से क्या मिलेगा, जे सी एल है यहाँ पे हमें A L C L four negative, तो सी एल पे क्या आ गया पार्शियली पॉजिटिव और इस पे आ गया नेगेटिव, क्योंकि इसने सी एल को एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। उसके बाद हम लेते हैं अपनी बेंजीन, तो उस केस में क्या होगा, तो ये क्या होगा, यहाँ पे हमने कंबाइन करना C L A L C L four negative, यहाँ पे अपना पार्शियली पॉजिटिव है, तो यहाँ से क्या होगा, मान लिया हमने ये बॉन्ड ब्रेक किया ऐसे, तो जो ये पॉजिटिव वाला है ये इसके साथ कंबाइन हो जाएगा, ठीक है, और अपना पॉजिटिव बच जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे कि जो भी अपना ये, ये तो एज it is है, इन पे तो कोई इफेक्ट होगा नहीं, तो यहाँ पे नेगेटिव आया तो ये सी एल यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा, और उसके बाद हमें क्या मिलेगा यहाँ से A L C L four negative, और यहाँ पे अपना क्या आ गया पॉजिटिव साइन आ गया, ठीक है। उसके बाद हम क्या बोलेंगे कि इतना तो अपना हो गया कि जो ये सी एल है ये इसके साथ कंबाइन हो गया, लेकिन जब ये ए एल सी एल यहाँ से अलग गया है तो इससे क्या होगा कि नेक्स्ट वाले पार्ट में हम क्या बोल सकते हैं कि जो ये अपना ए एल सी एल निकल गया, तो यहाँ से हमें क्या मिल गया साथ में A L C L four negative. तो यहाँ से भी हम ये सिंपली दिखा सकते हैं कि जो सी एल तो इसके साथ कंबाइन हो गया और जो A L C L four negative है वो अपना एक साथ एक साइड बच गया, ठीक है। तो वैलेंसी के लिए यहाँ पे हम ऐसे भी दिखा सकते हैं, ठीक है। अब क्या होगा कि जो भी ये सी एल फोर नेगेटिव है ये ऐसे तो स्टेबल है नहीं, तो ये ऐसे था A L C L three plus में सी एल नेगेटिव ऐसे है, तो ये जो सी एल नेगेटिव है यहाँ से एक एच को ले लेगा, जब यहाँ से एच प्लस गया तो यहाँ पे नेगेटिव साइन आया, तो जैसे ही यहाँ पे नेगेटिव साइन आएगा तो ये नेगेटिव पॉजिटिव बॉन्ड बना के यहाँ पे सी एल बन जाएगा, और साथ में क्या मिलेगा हमें A L C L three तो था अपना चला गया, साथ में हमें क्या मिलेगा एच सी एल, कि जो लुईस एसिड है वो जैसे यूज किया था हमने वैसे ही मिल गया, ठीक है। होप आपको ये मैकेनिज्म समझ आया होगा, ठीक है। तो क्या किया हमने सब में, सबसे पहले क्या लुईस एसिड है, लुईस एसिड यहाँ से सी एल ले लेगा, तो इस पे पार्शियली पॉजिटिव, इस पे पार्शियली नेगेटिव। जैसे इस पे बेंजीन पे यहाँ पे नेगेटिव आया तो ये सी एल पॉजिटिव तो यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा इसके साथ, और जो नेगेटिव है वो यस यहाँ पे जो नेगेटिव आएगा उसके साथ ये सी एल पॉजिटिव हो गया, यहाँ पे पॉजिटिव बच गया, तो यहाँ से हमने ये दिखा दिया। और साथ में क्या बचा अपना A L C L four negative, तो A L C L four negative को हम क्या दिखाएंगे, A L C L three plus में सी एल नेगेटिव, ये सी एल नेगेटिव है यहाँ से एच प्लस को ले लेगा, जैसे ही यहाँ पे एच प्लस को लिया तो यहाँ पे नेगेटिव साइन आया, नेगेटिव पॉजिटिव ने मिलकर बॉन्ड बनाया, तो ये अपना क्या हो गया, ये हमें मिल जाएगा। लेकिन जब इसके बाद हम एच सी एल लेंगे ना, इसके बाद हमने सी एल टू लिया तो वो इसकी ऑर्थो पैरा पोजीशन पे लगेगा, तो जैसे यहाँ पे सी एल है तो इसकी जो ऑर्थो पोजीशन होगी ये हो गई मेटा वाली, ये साथ में क्या मिलेगा हमें पैरा प्रोडक्ट मिलेगा। जैसे यहाँ पे सी एल, ये ऑर्थो मेटा यहाँ पे सी एल मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से देखें तो हम सिंपली यहाँ तक हमने देख लिया। अब क्या देखेंगे, जैसे ये सी एल सी एल था ये इसके साथ कंबाइन हुआ, इस पर पॉजिटिव आया, इस पर नेगेटिव आया, ठीक है। यहाँ से ए एल ले लेते हैं, यहाँ पे अब क्या होगा कि जब जैसे ही यहाँ पे नेगेटिव साइन आया, ये पॉजिटिव वाला इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा, कनेक्ट होगा तो यहाँ पे आया पॉजिटिव। उसके बाद ये जो सी एल फोर है, A L C L four, ये कैसे टूटेगा, A L C L three plus में सी एल नेगेटिव, वो सी एल नेगेटिव यहाँ से एच ले लेगा तो यहाँ पे क्या बना लेगा वो एच सी एल, ये तो A L C L three plus H C L हो जाएगा। तो सिंपली क्या होगा, जो ये एच, ये एच गया, जैसे यहाँ पे नेगेटिव साइन आया तो नेगेटिव पॉजिटिव ने अपना बॉन्ड बना लिया, तो हमें ये मिल गया। उसके बाद क्या होगा, हमने ये देख लिया, ठीक है। लेकिन ऐसी भी कंडीशंस होती हैं, मेनली तो क्या होता है कि जो ऑर्थो वाला अपना मेजर होता है, लेकिन जब हम इसकी बजाय उसकी बजाय जब यहाँ पे कोई भी एल्काइल हैलाइड ले लें या कोई भी ग्रुप यूज कर लें जो थोड़ा सा ज़्यादा साइज में जो बड़ा हो, जिसको हम क्या बोलते हैं बल्कि ग्रुप बोल सकते हैं, तो वहाँ पे जब लेंगे ना तो जो अपना ऑर्थो वाला होगा ना वो माइनस होगा, क्योंकि यहाँ पे भीड़ भाड़ सी हो जाएगी, लेकिन जो पैरा वाला होगा वो मेजर होगा। तो यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। तो सिंपल हम इसका देखें तो ओवरव्यू देखें तो क्या होगा कि क्या होगा, सिंपली क्लोरिनेशन होना है, ब्रोमिनेशन होना है, एक हमें लो टेम्परेचर चाहिए, साथ में हमें लुईस एसिड चाहिए। लुईस एसिड है पहले वो सी एल को एक्सेप्ट कर लेगा तो इस पे नेगेटिव आएगा, इस पे पार्शियली पॉजिटिव आएगा, वो पॉजिटिव वाला जैसे यहाँ पे नेगेटिव आएगा तो यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा और साथ में A L C L four negative अपना बच जाएगा। तो जो A L C L four negative है वो कैसे होगा, A L C L three plus में एच नेगेटिव, ये प्लस में सी एल नेगेटिव, ये सी एल नेगेटिव यहाँ से एच ले लेगा तो साथ में एच सी एल बन जाएगा। तो इस केस में क्या होगा अपना, वैसे तो अपना जो ऑर्थो वाला होता है वो मेजर होता है, लेकिन जब हम यहाँ पे कोई बल्कि ग्रुप ले लें तो उस केस में क्या होगा कि जो ऑर्थो वाला हेलोजन होगा वो क्या होगा, माइनस होगा, और जो पैरा वाला होगा वो क्या होगा, मेजर होगा। तो होप आपको ये समझ आया होगा। कोई कमेंट है तो, कोई डाउट है तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं। Thanks for watching, कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।